आज हम आपको 214 HBF 214 ओमरॉन का जो मॉडल है HBF 214 उसकी जो मेमोरी होती है फोर मेमोरी होती है, वो मेमोरी हम चेंज और delete कैसे कर सकते हैं, वो बताएँगे एक बार। तो सबसे पहले क्या है कि इसमें मैंने एक मेमोरी सेट किया हुआ है P1 पे तो मैं इसको ऑन कर रहा हूँ। ऑन करने के बाद ये दोनों एरो ऊपर ब्लिंक करते हैं। तो अभी जो मेमोरी मुझे delete करना है, वो वाली उस पर मैं उसको सिलेक्ट करता हूँ। P1 मुझे delete करना है। इसमें P1 ये ऊपर ये गेस्ट का निशान आ रहा है P1 का मेमोरी का। तो इसमें ये मेमोरी को मुझे delete करना है। तो ऐसे दोनों एरो ब्लिंक कर रहे हैं मेमोरी के साथ में। तो सेट का बटन दो बार मुझे प्रेस करना है। दो बार सेट का बटन प्रेस करना है। तो ये ऊपर आएगा चेंज और delete. अगर मुझे चेंज, ये देखो एक बार मुझे एरो का निशान दबाया तो delete है, वो दोबारा दबाता हूँ तो चेंज है। चेंज भी कर सकते हो आप, delete भी कर सकते हो। मुझे ये delete करना है तो delete पे जा करके डी एल delete है, तो सेट का बटन प्रेस करना है। ये ओके आपसे पूछेगा कि ओके, ये मुझे क्लियर क्लियर हो जाता है। ये आपका क्लियर हो गया। आप दोबारा से इसमें आप डाल सकते हो, अपनी P1 पे आप सेट कर सकते हो। तो सेट का बटन मैंने प्रेस किया, इसमें एज डाला, मेल फीमेल है। ये जो लेफ़्ट साइड वाला ये मेल है और राइट साइड वाला फीमेल है, तो ये फीमेल है और ये मेल है। सेट किया, हाइट सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर में मैं हाइट डाल सकता हूँ। ये मैंने हाइट डाल दी। अब इसमें ये मेमोरी ऐड है P1 पे, ठीक है। P2 पे कोई मेमोरी नहीं है इसलिए ब्लिंक कर रहे हैं, तो आप इस पे भी सेट कर सकते हो, P3 पे भी सेट कर सकते हो, P4 पे भी सेट कर सकते हो। और एक होता है P, ये गेस्ट होता है, ऊपर ये गेस्ट लिखा हुआ है, ये गेस्ट होता है। ये मेमोरी अपने आप ही इरेज होती रहती है, इसमें कोई मेमोरी सेव नहीं होती है। तो P1 मुझे अगर ये delete करना है तो delete करने के लिए दो बार मैंने सेट का बटन दो बार प्रेस करना है, चेंज एंड delete आएगा तो delete कर सकते हैं और चेंज कर सकते हैं। अब की बार मुझे चेंज करना है तो ये चेंज का मैंने दबाया तो एज ब्लिंक करने लग गया, तो एज आप बढ़ा सकते हो।